आज हम देखेंगे समकोण त्रिभुज और पाइथागोरस गुण से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, क्या आप निम्नलिखित त्रिभुज की भुजा AB की माप ज्ञात करने के लिए पाइथागोरस गुण का प्रयोग कर सकते हैं? कुछ बच्चे इस बात को नजरअंदाज कर देते हैं कि पाइथागोरस गुण सिर्फ समकोण त्रिभुज के लिए ही प्रयुक्त होता है, लेकिन त्रिभुज समकोण त्रिभुज न हो तो यह गुण प्रयुक्त नहीं होता। वे सोचते हैं कि यह एक भुजा बची दोनों भुजाओं से बड़ी है, या कई बार प्रश्न में नहीं दिया होता, लेकिन सिर्फ अंदाजा लगाकर वे त्रिभुज को समकोण त्रिभुज यानी Right-angled Triangle समझ लेते हैं। इन दोनों स्थितियों में वे सोचते हैं कि पाइथागोरस गुण का प्रयोग किया जा सकता है। इस मिथ्या धारणा के चलते वे ऑप्शन एक जवाब देते हैं, जो कि एक गलत जवाब है। हमें ये ज्ञात है कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 डिग्री होता है, यानी कि कोण A धन कोण B धन कोण C बराबर 180 डिग्री। कोण C बराबर 180 डिग्री ऋण कोण A धन कोण B। त्रिभुज ABC में कोण A बराबर 70 डिग्री है और कोण B बराबर 25 डिग्री है। यहाँ कोण A और कोण B इन दोनों कोणों का योग 70 डिग्री धन 25 डिग्री बराबर 95 डिग्री है। इसलिए तीसरे कोण की माप 180 डिग्री ऋण 95 डिग्री बराबर 85 डिग्री है। चूंकि यह समकोण त्रिभुज नहीं है, इसलिए यह हम पाइथागोरस गुण का प्रयोग नहीं कर सकते। इसलिए सही जवाब है ऑप्शन दो। मिथ्या धारणा दो, निम्नलिखित उदाहरण में कर्ण XZ की माप ज्ञात कीजिए। कुछ बच्चे पाइथागोरस गुण के प्रयोग से इसे निम्न प्रकार से सरल करते हैं। XZ का वर्ग बराबर XY का वर्ग धन YZ का वर्ग। चूंकि XY बराबर 6 सेंटीमीटर और YZ बराबर 8 सेंटीमीटर है, इसलिए XZ का वर्ग बराबर 6 का वर्ग धन 8 का वर्ग बराबर 36 धन 64 बराबर 100। यह योग प्राप्त करने के बाद वे XZ की माप ज्ञात करना भूल जाते हैं और बताते हैं कि XZ की माप 100 सेंटीमीटर है। इस समझ के साथ वे ऑप्शन दो यह जवाब देते हैं, जो कि एक गलत जवाब है।
ध्यान रहे 100 xz का वर्ग का मान है। xz का मान ज्ञात करने के लिए हमें ऐसी संख्या ढूंढनी होगी जिसका वर्ग 100 हो। चूंकि 10 का वर्ग बराबर 10 गुणा 10 बराबर 100 है, इसलिए हम कह सकते हैं कि xz का वर्ग बराबर 10 का वर्ग है, यानी कि xz बराबर 10 है। इसलिए दिए सवाल का सही जवाब है ऑप्शन एक। मिथ्या धारणा तीन, समकोण त्रिभुज ABC में AC कर्ण है एवं AB और BC भुजाएं हैं। ज्ञात कीजिए त्रिभुज ABC के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। कथन एक, AC का वर्ग बराबर AB का वर्ग धन BC का वर्ग। कथन दो, BC का वर्ग बराबर AB का वर्ग धन AC का वर्ग। कथन तीन, AB का वर्ग बराबर AC का वर्ग धन BC का वर्ग। बच्चे पाइथागोरस गुण को ठीक प्रकार से समझ नहीं पाते। वे सोचते हैं कि समकोण त्रिभुज में किन्हीं भी दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर होता है। इस समझ के साथ उन्हें कथन एक, कथन दो और कथन तीन सही प्रतीत होते हैं, इसलिए वे ऑप्शन एक जवाब देते हैं, लेकिन यह गलत जवाब है। सही समझ यह है कि समकोण त्रिभुज में किन्हीं भी दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर नहीं होता, बल्कि सिर्फ कर्ण से छोटी भुजाओं के वर्गों का योग कर्ण के वर्ग के बराबर होता है। इसलिए सही जवाब है ऑप्शन दो। तो आज हमने देखी समकोण त्रिभुज और पाइथागोरस गुण से संबंधित मिथ्या धारणाएं।